नमस्कार, national khabar देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रज्ञा झा। आज इस खास वीडियो में मैं आपसे एक ऐसे बीमारी के बारे में, रोग के बारे में, एक ऐसे डिजीज के बारे में, एक ऐसे प्रॉब्लम के बारे में बात करने जा रही हूं जिसके बारे में आम तौर पर लोग बात करने से कतराते हैं। एक ऐसी बीमारी जिसमें दर्द असहनीय होता है, डॉक्टर्स तक से डिस्कस करने से लोग डरते हैं और इस बीमारी को आप विभिन्न नामों से जानते होंगे जिसका नाम है पाइल्स या बवासीर या गुर्दा रोग, इस तरीके के अलग-अलग नामों से आप जानते होंगे। और इस बीमारी को डिस्कस करने के लिए जो हिम्मत चाहिए होती है, आज आपको इस वीडियो में वो हिम्मत जो है वो नजर आएगी। और आयुर्वेदिक तरीके से किस तरीके से इसे ठीक किया जाता है इस बीमारी को, आज आप इस वीडियो में जानेंगे। और इस पर चर्चा करने के लिए अभी मेरे साथ जो है आयुर्वेदाचार्य रमेश जी जुड़े हुए हैं। फिलहाल जो है national khabar की पूरी टीम यहाँ पर हरियाणा के महेंद्रगढ़ अटेली मंडी में मौजूद है, RR Ayurvedic hospital है। और अभी मेरे साथ जो है वो आचार्य और आयुर्वेदाचार्य रमेश कुमार जी जुड़े हुए हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले आपका, कैसे हैं सर आप?
बहुत बढ़िया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका चैनल देखने वाले दर्शकों का भी मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल सर, आ, सबसे पहले जो मेरा सवाल है, जैसे मैंने इंट्रो में ही कहा है, पाइल्स के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, तो पाइल्स क्या है और ये कितने तरीके के होते हैं?
पाइल्स दो तरह की होती है,
जी,
एक्सटर्नल और इंटरनल।
इंटर्न।
आंतरिक एक्सटर्नल को बाहरी बोलते हैं और इंटरनल को आंतरिक बोलते हैं। आंतरिक जो पाइल्स होती है उसमें बड़ा दर्द होता है। पेशेंट पाइल्स के बारे में ना अपने यार दोस्तों को शेयर करता है, ना घर वालों को बताता है, वो छुपा के रखता है उस चीज़ को और धीरे धीरे वो भयंकर रूप धारण कर लेती है।
जी,
कैंसर तक के रोग बन सकते हैं जिससे पाइल्स से अगर लंबे समय तक हो जाते हैं तो कैंसर तक बन जाता है। तो जो बाहरी कैंसर होती है वो गुदा के मुंह पे थोड़ा सा बन जाता है, मस्सा सा बन जाता है और उसमें से खून या मवाद टाइप कुछ निकलना शुरू हो जाता है। अंदर होती है उसमें से जो रेक्टम के बिल्कुल साथ से निकलती है हमारे गुदा द्वार से, वहाँ मस्सा बन जाता है और उसमें बड़ा खून निकलता है, एक से दो चम्मच तक खून निकलता है।
अच्छा,
पेशेंट जब स्टूल के लिए जाता है तो उसमें बहुत दर्द महसूस करता है। इसके बारे में मैं आपको डायग्राम के जरिए समझाता हूँ पाइल्स है क्या।
जी बिल्कुल सर।
और इसके कई कारण भी होंगे कि पाइल्स विभिन्न तरीके के होते हैं और होने के क्या कारण?
पाइल्स के कई मेन कारण तो पाइल्स का कब्ज, हमारा पेट का साफ नहीं होना, मोटापा है, फिर हम, हमारी जो है सैनिटरी लाइफस्टाइल है, और हाँ प्रेगनेंसी के दौर में भी हो सकता है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
सबसे बड़ा कारण है कब्ज़, पेट का साफ ना होना सबसे बड़ा कारण है। हमारी लाइफस्टाइल जो है इसमें मेन रोल अदा करती है, क्योंकि हम क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, कैसे उठ रहे हैं, जब मर्जी कुछ खा लिया, जब मर्जी सो गए, ये पाइल्स का मेन कारण।
कारण है। तो आप
ऐसे से कब्ज
इससे पाइल्स जनरेट होना शुरू हो जाता है।
जनरेट होना समझे।
तो इसका फिर आप ट्रीटमेंट कैसे करते होंगे? जैसे मैंने कहा कि आप आयुर्वेदिक तरीके से करते हैं और भी पैथियां हैं, तो आयुर्वेद में इसका क्या तरीका है?
आयुर्वेद में सबसे पहले तो हम आयुर्वेदिक औषधि दे देते हैं, पहले दूसरी स्टेज पे शुरुआत होती है और पेशेंट आराम से बताता है तो उसको आयुर्वेदिक औषधि देते हैं और उससे पेशेंट ठीक हो जाता है। अगर वो बढ़ जाती है, पेशेंट काफ़ी समय तक बताता नहीं है, तो फिर हमारे पास तीन चार टाइप से हम जो है ना उनका इलाज करते हैं। क्षार सूत्र से करते हैं, अग्निकर्म से करते हैं, लेजर सिस्टम से भी करते हैं।
अच्छा, और ये जो डायग्राम्स है बेसिकली ये डायग्राम
ये ये जैसे ये पाइल्स है, ये रेक्टम है हमारा, ये आंतरिक जैसे कहते हैं इंटरनल, ये यहाँ मस्सा बन गया, इसमें से खून निकलना शुरू हो जाता है। एक से दो चम्मच खून निकलता है कम से कम। इसमें स्टूल जाते टाइम पेशेंट को बहुत दर्द होता है, बाद में भी बहुत दर्द महसूस होता है। और ये जब बड़े होते हैं ना, पड़ जाते हैं ना, तो ये बाहर को भी निकल जाते हैं। ये बाहर गुदा द्वार पे ये मस्सा है, ये ये बाहर का है, इसे खूनी बवासीर बोलते हैं, इसे बादी बवासीर बोलते हैं आयुर्वेद।
बाध्य यानी बाती
बादी, बाती जी, आयुर्वेद में या देसी भाषा में गए, हमारी आयुर्वेद की भाषा में ये बादी बवासीर, ये खूनी बवासीर जी।
और फिर ये क्या, ये यही जो रेक्टम आप बता रहे।
ये इसके बाद में मोस्टली पेशेंट पाइल्स के होते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा।
फिर कुछ है जिसको फिशर हो जाती है।
अच्छा।
फिशर का मतलब ये देखो, ये रेक्टम से ये शुरू हुआ, इधर गुदा द्वार में ये कट से लगे हुए हैं, ये यहाँ कट लग जाता है।
अच्छा, ये जो दो कट नजर आ रहे थे।
हाँ हाँ, ये जो कट लग नज़र आ रहे हैं ना आपको, ये कट लग जाता है, उसको फिशर बोलते हैं।
अच्छा, और ये जो
ये फिस्टुला, हाँ, ये रेक्टम से ये इधर जैसे ये टनल बनी हुई है, कहीं से भी ये टनल बन जाती है और यहाँ जख्म हो जाता है, फोड़ा टाइप बन जाता है।
अच्छा। अच्छा, इन इन इनमें
हाँ, इनमें ये फोड़ा टाइप बन जाता है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
ये फिस्टुला है, यानी कि गुदा द्वार को छोड़ के उसके साथ से ये टनल अलग से बन गई है।
इसको फिस्टुला फिस्टुला बोलते हैं, ये फोड़े की तरह होता है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
इसमें इसमें भी एक दो ड्रॉप खून निकलता है पेशेंट का।
निकलता रहता है। और ये जो आपने फाग टाइप फोर टू और वन ये लिखा हुआ है, ये बेसिकली इन टनल्स के लिए लिखा हुआ?
हाँ, इंटरनल्स के लिए।
अच्छा अच्छा। तो आ, सर मतलब आप इसका जैसे ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो कोई इंसान बाहर से आ रहा है, जैसे डिस्कस नहीं करना चाह रहा, तो वो कैसे आ, फिर आपको बताएगा कि आपकी अपनी प्रॉब्लम को कैसे शेयर करे, आपसे ऑनलाइन करे या यहाँ पर आता है तो आप कैसे ट्रीटमेंट करते हैं? क्योंकि इस वक्त में बहुत हिम्मत देने की ज़रूरत होती है इंसान के।
जो पेशेंट बाहर से आता है तो वो तो समझ लो ट्रीटमेंट के लिए आ रहा है, उसको हम एडमिट भी कर लेते हैं। अगर इस सिचुएशन में होता है तो हम एडमिट भी कर लेते हैं उसको, और उसका क्षार सूत्र से, लेजर से या अग्निकर्म से उसका ट्रीटमेंट करते हैं।
अच्छा।
या फिर जो पेशेंट नहीं आ पा रहा है और वो ऑनलाइन हमसे बात करना चाह रहा है, बातचीत कर रहा है, तो हम उसको ऑनलाइन दवाई भी भेज देते हैं।
अच्छा। और ये जो दवाइयाँ हैं बेसिकली ये भी उसी चीज़ की दवाई है?
हाँ, ये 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 सिर्फ पाइल्स के लिए।
अच्छा, तो कुछ बताएंगे कि आखिर ये क्या दवाइयाँ हैं इनसे?
ये अवेरिस्ट है,
अच्छा।
ये ये एस बी है।
इन इसके सेवन से क्या होता है सर, अगर ये अवेयरनेस जो आप बता रहे हैं
हाँ, ये सब पाइल्स से रिलेटेड है।
रिलेटेड?
हाँ, सब ये पीने के काम आती हैं, ये पाइल्स पे लगाने को काम आती हैं, ये घनवटियाँ हैं जो खाने को दी जाती है, कुछ परहेज वगैरह पेशेंट को करने होते हैं।
ओके ओके। अच्छा। तो अब, अब ये जनरेट होने का जो कारण होता है, मतलब जैसे आपने बताया एक गंदी लाइफस्टाइल अगर आप जी रहे हैं, तो अगर किसी को हो गया है तो वो प्रिकॉशंस क्या ले उससे पहले?
उससे पहले पेशेंट को जो है ना कि हाँ,
कुछ हाँ, कुछ ऐसे सिम्टम्स दिखने शुरू हो जाते होंगे कि होने वाला है या हो रहा है, तो उससे पहले प्रिकॉशंस कुछ लेने होंगे।
कच्चा दूध लें एक कप, तो उसमें एक नींबू निचोड़े तो तुरंत पी जाए,
अच्छा।
ये तो वो दूध फट जाएगा।
हाँ हाँ हाँ, उबालने को।
उबालना नहीं है, कच्चे दूध में नींबू डाल के तुरंत प्रभाव से पी जाए।
अच्छा।
जैसे नींबू निचोड़ा उसमें और पी गए उसको, उससे रिलीफ मिलता है पेशेंट को।
अच्छा।
कच्चे तो समझ रहे हो ना, कच्चे दूध में। फिर केले में भीमसेनी कपूर, देसी कपूर, वो डाल के उसको भी खाना चाहिए पेशेंट को।
मतलब तुरंत। अच्छा।
और दिनचर्या में अपनी लाइफस्टाइल में बदलाव करना चाहिए।
बदलाव क्या होने चाहिए?
बदलाव सुबह तीन और पाँच ब्रह्म मुहूर्त में उठना होता है पेशेंट को। आजकल बीमारियों का मेन कारण हमारी लाइफस्टाइल है। तीन से पाँच के बीच में ब्रह्म मुहूर्त में उठे, उठते ही सबसे पहले गुनगुना पानी पिए, घूंट घूंट करके पिए, बासी मुँह पिए, सारी लार जो सलाइव जो भी है हमारी रात भर की जो मुंह में जमा है वो सब अंदर में ज़्यादा से ज़्यादा जानी चाहिए पेट में। लार क्षारीय होती है।
हमारे लीवर जो है एसिड बनाता है, अम्ल बनाता है, उसको न्यूट्रल करती है क्षार। वात पित्त कफ को कंट्रोल करती है। कोई भी बीमारी वात पित्त कफ से बन रही है तो वो सबसे बढ़िया है। वो सुबह सुबह उठते ही पानी पीना चाहिए। खाने का टाइम है, खाने का टाइम हमें सुबह आठ और नौ के बीच में खा लेना चाहिए।
तो
वो खाना बहुत जल्दी आराम से पचेगा, क्योंकि उस टाइम जठराग्नि बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रही होती है। शाम का खाना भी हमें दिन छिपने से पहले खा लेना चाहिए।
लेना चाहिए। तो ये तो एक लाइफस्टाइल की बात है सर, लेकिन अगर जो इंसान यहाँ पर आकर एडमिट होना चाहता है, आपके पास आएगा, तो वो क्या करे, आपके पास कैसे रजिस्टर करे, वो कैसे आए यहाँ पर, और यहाँ पर एडमिट होने की क्या क्या प्रक्रिया है, कुछ है?
नहीं, वो पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है। अगर वो दवा से ठीक होने के लिए है तो हम उनको दवा दे देंगे।
अच्छा।
अगर उनको ऑपरेट करना है तो एलोपैथ की बजाय क्षार सूत्र से करवाए, अग्निकर्म से करवाए।
ये जो सूत्र बता रहे हैं वो आखिर सूत्र है क्या, वो कैसी ट्रीटमेंट?
ये अभी दिखाया नहीं मैंने आपको, अभी ये, ये सारे तो इंस्ट्रूमेंट रखे हुए हैं।
अच्छा।
क्षार सूत्र से, या हमारे पास डॉक्टरों के अनुभवी डॉक्टरों की टीम है।
अच्छा, तो मैं एक बार देख सकती हूँ उन सारे ट्रीट जितने भी इक्विपमेंट्स हैं।
हाँ देखो
प्लीज़ सर ज़रा मुझे एक बार बता दीजिएगा, जैसे कि मेरे जो व्यूअर्स हैं वो भी समझ जाएंगे आखिर क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे होती हैं ये जो इक्विपमेंट्स हैं सारे।
ये सारे,
अच्छा,
ये देख।
अच्छा, जी जी। तो इससे बेसिकली ट्रीटमेंट किया जाता है उस वाले चलिए, और ये जो है आप पूरा वार्ड देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ही पेशेंट जो है एडमिट होते हैं। Thank you so much sir बात करने के लिए और पाइल्स जैसे बीमारी के बारे में बात करने के लिए, कैसे आप ट्रीट करते हैं और uh, लोगों को हौसला देने के लिए कि वो आयुर्वेदिक से ठीक भी हो सकते हैं। Thank you so much sir.
Thank you, thank you.
तो ये थे आयुर्वेदाचार्य रमेश कुमार जी, जिनको आपने अभी सुना और पाइल्स के बारे में जो जानकारी ज़रूरत है आपको जानने की, उसके बारे में आपको मिल चुकी होगी। तब तक के लिए national khabar के साथ बने रहिए इस तरीके के और इंटरव्यूज़ देखने के लिए।